अभी तक हमने इलेक्शन कमीशन को पढ़ा है, अब आज से हम लोग UPSC पढ़ेंगे और UPSC में सबसे पहले हम हिस्टोरिकल बैकग्राउंड को जानेंगे, किस प्रकार इंडिया में Civil Services की शुरुआत हुई। तो देखो, ये जो डेट आप देख रहे हो 1757, ये बैटल ऑफ प्लासी हुआ था, प्लासी का युद्ध हुआ था और यहाँ से एंट्री होती है ब्रिटिशर्स के राजनीति में। अभी तक ईस्ट इंडिया कंपनी एक व्यापारिक कंपनी हुआ करती थी, अब इनका जो, इनकी जो एंट्री है वो इंडिया के राजनीति में शुरू हो जाती है। इसके साथ साथ आपको पता होगा कि 1764 में, 1764 में बक्सर का युद्ध होता है और इसके बाद 1765 में इलाहाबाद की संधि होती है और इसके बाद ब्रिटिश जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसने अपना राजनीतिक फैलाव करना शुरू कर दिया। इनको दीवानी राइट्स मिल जाता है, कहाँ कहाँ का? तो बंगाल का, उड़ीसा का और बिहार का। अब इनकी पूरी तरह से पॉलिटिकल एंट्री हो चुकी है। तो यहीं से Civil Services की शुरुआत भी होती है और जो शुरुआत के सिविल सर्वेंट थे वो दीवानी से रिलेटेड थे, क्योंकि दीवानी राइट्स इनको मिल जाता है 1765। अगर हम देखें Civil Services की एक सिस्टमेटिक शुरुआत तो वो मानी जाती है लॉर्ड कॉर्नवालिस से, लेकिन उससे पहले वारेन हेस्टिंग्स आते हैं। आप लोगों को पता है कि 1772 में वारेन हेस्टिंग्स इंडिया में बंगाल के गवर्नर बन के आते हैं और बाद में गवर्नर जनरल बन जाते हैं। वारेन हेस्टिंग्स के समय में डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट की पोस्ट क्रिएट होती है, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट की पोस्ट क्रिएट होती है। जुडिशियल प्लान आता है 1722 में। तो एक तरीके से Civil Services को नया आयाम मिलना शुरू हो गया, लेकिन सिस्टमेटिक रूप से सिविल सर्विस को इंडिया में लाने का श्रेय जाता है लॉर्ड कॉर्नवालिस को, इसीलिए इनको father of civil services in India कहा जाता है। इंडिया के Civil Services के फादर कौन है? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस है। अब इन्होंने भी एक पोस्ट बनाई 1791 में, जिसको हम सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस कहते हैं, एसपी कहते हैं। ये पोस्ट बनी थी 1791 में, किसके द्वारा बनाई गई थी? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने इंडियन Civil Services को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, एक कन्वेनेटेड एंड दूसरा अनकन्वेनेटेड। कन्वेनेटेड में कौन थे? तो ये इसमें हायर पोस्ट हुआ करती थी और हायर पोस्ट पर केवल ब्रिटिशर्स ही हुआ करते थे। अनकन्वेनेटेड जो पोस्ट हुआ करता था वो उस पर इंडियंस होते थे, जो कि लोअर पोस्ट हुआ करती थी। इसके बाद देखते हैं आगे, तो 1800 में आपको पता है कि लॉर्ड वेलेजली का समय है ये, और Lord Wellesley Fort William College बनाते हैं। फोर्ट विलियम कॉलेज जो है वो सिविल सर्वेंट्स को ट्रेनिंग देने का काम करता है, लेकिन इसको बंद कर दिया गया और 1806 में।
हेलीबर्ग लंदन में इनकी ट्रेनिंग शुरू हुई। अब आप देखिए आगे की कहानी। 1831 में विलियम बेंटिक हैं, आपको पता ही है, विलियम बेंटिक ही बाद में भारत के गवर्नर जनरल बनेंगे। तो विलियम बेंटिक के समय में डिविजनल कमिश्नर का पोस्ट क्रिएट होता है। तो कभी आपसे पूछे कि डिविजनल कमिश्नर का पोस्ट कब शुरू हुआ था, तो विलियम बेंटिक के द्वारा हुआ था। अब एक मांग तो थी कि भाई सिविल जो सर्विसेज हैं उनका ओपन एग्जाम होना चाहिए, और ये कब हुआ? 1833 में एक चार्टर एक्ट आता है जिसमें कहा जाता है कि एक ओपन एग्जाम हो, ओपन एग्जाम जिसमें इंडियन भी बैठ सकते थे। ओपन एग्जाम अभी तक क्या हो रहा था, तो अभी तक सिविल सर्व जो सर्वेंट्स हुआ करते थे उनका चुनाव बोर्ड ऑफ डायरेक्टर किया करता था। लेकिन इस एक्ट ने कहा कि नहीं, अब मेरिट के आधार पे सिविल सर्वेंट्स को चुना जाना चाहिए। तो ओपन एग्जाम होगा तो ओपन एग्जाम में इंडियन भी बैठेंगे। लेकिन बात सब, ये बात समझिएगा कि सिलेबस इतना कठिन था कि इंडियंस पास नहीं कर पाते थे। तो आइए देखते हैं कि आगे कहानी क्या बढ़ती है। 1853 के ओपन एग्जाम के कंसेप्ट को लाया गया और फिर 1854 में लॉर्ड मैकाले ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि ओपन एग्जाम मेरिट के आधार पर ही होना चाहिए। ये लॉर्ड मैकाले की रिपोर्ट थी जिसके आधार पर 1855 में पहली बार ओपन एग्जाम हुआ, लेकिन कहाँ हुआ? वो हुआ लंदन में, इंडिया में नहीं हुआ। अब क्राइटेरिया बहुत कठिन रखा गया था। अब जो ग्रीक जानता था या जो लैटिन जानता था या जो ब्रिटिश लिटरेचर जानता था वही एग्जाम को क्रैक कर पाता था। लेकिन हम भी कम तो थे नहीं। हमारे ही बीच में से 1864 में सत्येंद्रनाथ टैगोर, जो कि रविन्द्रनाथ टैगोर के बड़े भाई थे, उन्होंने इस एग्जाम को क्रैक कर लिया। तो फर्स्ट इंडियन जो आईसीएस ऑफिसर बना, इंडियन सिविल सर्विसेज ऑफिसर बने, उनका नाम था सत्येंद्रनाथ टैगोर। इसके बाद 1871 में आरसी दत्त और बिहारी लाल गुप्ता भी, गुप्ता ने भी इस एग्जाम को क्रैक कर लिया। अब एक बात समझिएगा, लॉर्ड लिटन का नाम आप लोग जानते हो, अच्छे कामों के लिए नहीं जाने जाते हैं, लॉर्ड लगाना भी चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए, पर ठीक है। लॉर्ड लिटन जो है 1878 में जो सिविल सर्विसेज की एज थी, जो 21 थी, उसको घटाकर 19 कर दिया। क्यों कर दिया? क्योंकि उनको पता था कि 19 तक इंडियंस प्रिपेयर नहीं हो पाते हैं, तो कम से कम इंडियन जो है इस एग्जाम को दे, इसलिए उसने इसको कम कर दिया। लॉर्ड रिपन आते हैं जो एक अच्छे, अ, वायसराय के रूप में जाने जाते हैं, उन्होंने इसको अगेन 21 कर दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए 1885 में आपको पता है इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना हो जाती है और उनका जो डिमांड था वो ये था कि एग्जाम जो होना चाहिए वो इंडिया में भी होना चाहिए और ब्रिटेन में भी होना चाहिए। ये मॉडरेट लोगों का समय था, आपको पता है, मॉडरेट हमेशा रिक्वेस्ट करते थे। तो इनकी एक रिक्वेस्ट थी, इनकी रिक्वेस्ट डफरिन से थी कि भाई हमको जो है एग्जाम हमारा इंडिया में भी कराओ और ब्रिटेन में भी कराओ, ताकि ज्यादा से ज्यादा इंडियन इसमें पार्टिसिपेट कर सके। इसलिए लॉर्ड डफरिन ने 1886 में एचिसन कमीशन बनाया। पहली बात की इसने इंडिया में भी हो एग्जाम और, अ, ब्रिटेन में भी हो, इस बात को इसने नहीं माना। दूसरा जो एक डिमांड इंडियन नेशनल कांग्रेस ने और किया था कि एज जो है वो एज पे ध्यान दीजिए, तो उसने कहा कि ठीक है एज 23 हो जाना चाहिए ताकि इंडियंस और पार्टिसिपेट कर सकें। साथ में इसने, इसने थ्री टीयर सिस्टम बनाया, एक इंपेरिकल, दूसरा प्रोविंशियल और तीसरा सबऑर्डिनेट। आपको पता होगा कि यहाँ पर जो है लॉर्ड डलहौजी ने दो बनाए थे, कन्वीनेटेड एंड अनकन्वीनेटेड। इसको समाप्त करने की बात कही गई और समाप्त करके तीन थ्री टीयर सिस्टम बनाया गया, इंपेरिकल, प्रोविंशियल और सबऑर्डिनेट। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए इन 1912 में क्लिंटन कमेटी आती है और ये कमेटी क्या कहती है कि 20% हायर पोस्ट इंडियन के लिए होना चाहिए। अब इंडियन की बात होनी शुरू हो गई थी क्योंकि अब हम लोग किस, किस समय इंटर कर चुके हैं, 1912 में। और आपको पता है कि एक मूवमेंट हो चुका था जिसको हम लोग स्वदेशी मूवमेंट कहते हैं। स्वदेशी मूवमेंट का प्रभाव पड़ रहा था ब्रिटिशर्स पर कि फिर ऐसा कोई मूवमेंट ना हो। तो इस रिपोर्ट ने ये तो कहा कि 20% हायर पोस्ट इंडियंस के लिए होना चाहिए। अब एक एक्ट आता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919, इसको कहते हैं मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म। इसने पहली बार ये कहा कि इंडिया में एग्जाम होना चाहिए और पहली बार इंडिया और ब्रिटेन दोनों में एग्जाम हुआ, वो हुआ 1922 में। कहाँ कहाँ हुआ? इंडिया में भी हुआ, ब्रिटेन में हुआ। इंडिया में इलाहाबाद में होता है एग्जाम, फिर उसके बाद दिल्ली में कंडक्ट कराया जाता है। अब जब इंडिया में एग्जाम होना शुरू हो गया तो उस एग्जाम को कंडक्ट कराने के लिए एक बॉडी की जरूरत भी पड़ेगी। तो ली कमीशन आया। ली कमीशन 1923 में आता है और इसके रिकमेंडेशन पर पब्लिक सर्विस कमीशन को स्टैब्लिश किया जाता है। और किस रूल के तहत? तो public service commission function rule 1926 के तहत पब्लिक सर्विस कमीशन को स्टैब्लिश किया जाता है। और इसके जो पहले डायरेक्टर थे उनका नाम था सर रोस बार्कर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आप देखिए कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1935 एक्ट आता है। इसमें ये जो पब्लिक सर्विस कमीशन था, इसका नाम बदल करके कर दिया गया फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन। तो फेडरल शब्द जो है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के बाद आता है। इसके बाद जब देश आजाद हुआ तो हमने उसी का नाम बदल करके UPSC कर लिया। इस तरह से हमारे देश में UPSC आता है। तो कहाँ से आता है, एक बार और रिपीट देख लीजिए। तो पब्लिक सर्विस कमीशन बनता है, किस सन में बनता है? तो 1926 में बनता है। और किस रूल के तहत काम करता है? तो public service commission function rule 1926 के अनुसार काम करता है। और उसी का नाम बदल करके बाद में फेडरल किया गया और उसके बाद UPSC कर दिया। अब जब देश आजाद हो गया तो इसका नाम UPSC पड़ गया। और देश के जो गृह मंत्री थे उस 1947 में जब देश आजाद होता है, तो उनका नाम था सरदार वल्लभ भाई पटेल। सरदार वल्लभ भाई पटेल पहली बार मेटकॉफ, दिल्ली के मेटकॉफ हाउस में सिविल सर्वेंट्स को संबोधित करते हैं, उनको स्टील बोलते हैं कि देश के लिए स्टील हैं, इसीलिए बोला जाता है कि सिविल सर्विसेज को स्टील ऑफ इंडिया कहने वाले कौन थे? तो सरदार पटेल थे। सरदार पटेल ने 21 अप्रैल 1947 को मेटकॉफ हाउस में सबसे पहली बार जो सिविल सर्वेंट थे उनको संबोधित किया। पहली बार किसी इंडियन के हाथ में कमांड आई है, इसीलिए अप्रैल 21 को इंडियन सिविल सर्विसेज डे के रूप में मनाया जाता है। आगे की कहानी देखिए कि सिविल सर्विसेज तो हो गया, अब आगे क्या हुआ? तो 1976 में कोठारी कमीशन आता है और ये बोलता है कि जो सिविल सर्विसेज के एग्जाम है वो थ्री स्टेज में होने चाहिए, प्रीलिम्स होना चाहिए, मेंस होना चाहिए और पर्सनालिटी टेस्ट होना चाहिए। आप भी देखते हैं प्रीलिम्स है, मेंस है और इंटरव्यू है। इसी के साथ साथ सतीश चंद्रा की कमेटी 1989 में एसे का पेपर इंट्रोड्यूस करने की बात करती है। आपको पता है कि एसे एक इंपॉर्टेंट पार्ट है सिविल सर्विसेज के एग्जाम में। इसी के साथ 2004 में होता कमीशन के द्वारा एप्टीट्यूड टेस्ट लाया गया प्री के एग्जाम में। तो आप देखते हैं कि प्री के एग्जाम में एप्टीट्यूड टेस्ट होता है। तो इस तरीके से हमने आज UPSC की जर्नी को पढ़ा। नेक्स्ट लेक्चर में हम UPSC के और आयामों को पढ़ेंगे और एस्पेक्ट्स को पढ़ेंगे। इस तरह से हम इस कमीशन को आगे बढ़ाएंगे। बने रहिए हमारे साथ हमारे अपने चैनल पर। नमस्कार।